Welcome to electronic study. स्वागत है आप सभी का दोस्तों। यहाँ पर आज के अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके UPTET 2019 के लिए जो प्रीवियस ईयर के पेपर्स हैं वहाँ से कुछ क्वेश्चंस हैं। 2018 में पार्ट 1 में हम बात कर चुके थे आपके काफ़ी कुछ क्वेश्चंस के बारे में। आज उसके आगे हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। ध्यान दीजिएगा, जब आप बात करते हो यहाँ पे कि कितने क्वेश्चंस हम कर चुके थे, बाकी देखिए स्पेशल क्लासेस भी आपके अनअकैडमी पर होती हैं, वो भी आप ज़रूर ज्वाइन किया करें, काफ़ी कुछ वो बेनिफिशियल रहेगा आपके लिए। ऐसे में यहाँ पर भी इलेक्ट्रॉनिक स्टडी यूट्यूब चैनल पर भी मैं आपको चीज़ों के बारे में बताता रहूँगा। मिनी माता रोग ऐसी मछली खाने से होता है जिसमें अधिक मात्रा में पारा पाया जाता है, ये चीज़ मैं आपको बता चुका हूँ। इसके आगे अगर बात की जाए यहाँ पर कि ओजोन परत का अधिकतम ह्रास जो है वो कहाँ हुआ है, ये सवाल भी आपका मैं बता चुका हूँ। ये सारी चीज़ें हो चुकी थी। यहाँ पर इसके बारे में भी 11 नंबर पे सवाल हो चुका था और रेड डेटा बुक तक हम बात कर चुके थे। आगे देखते हैं, इसमें 13 नंबर में लिखा है कि इनमें से कौन वर्तमान भारतीय राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्षा हैं? गिरिजा व्यास, रेखा शर्मा जी हैं, मालिनी भट्टाचार्य या फिर यास्मीन अबरार। ध्यान दीजिएगा, अगर आप अभी की बात करते हो, एक अनअकैडमी का जो स्पेशल क्लास था उसमें मैंने आपको डिटेल में बताया था राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्षा के बारे में, तो अभी भी आपकी रेखा शर्मा जी ही हैं। 2018 से अभी तक ये जो है चल रही हैं, तो आपका आंसर जो है वो बी आएगा। बाकी यहाँ पर आप पढ़ सकते हो कि अगस्त 2018 में इस पद पर इन्हें नियुक्त किया गया था सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। उसके बाद आगे लिखा हुआ है इसमें कि लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक जो है किसके द्वारा आहूत की जाती है। बिल्कुल देख लेते हैं, यहाँ पर वो राष्ट्रपति होता है जिसके द्वारा आहूत की जाती है। आप यहाँ पर पढ़ पा रहे होगे कि दो सदनों के मध्य गतिरोध की स्थिति में लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक जो है वो राष्ट्रपति के द्वारा चलाई जाती है, आहूत की जाती है, शुरू की जाती है, आप कुछ भी इसे कह सकते हो। संविधान के किस भाग में पंचायती राज व्यवस्था का प्रावधान है? तीसरा दिया है, 9 दिया है, छठा है या फिर चौथा है। जब आप पंचायती राज व्यवस्था के बारे में बात करते हो, मैं ज़्यादा समय आपका नहीं लूँगा, फटाफट मैं बताता चलता हूँ। आपने ज़रूर देख लिया होगा ये पेपर, आप एक रिवीजन कर सकते हो ऐसे उसमें, या जो मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ उसे आप ज़रूर सुन सकते हो। आपको मैं बता दूँ, जब आप बात करते हो यहाँ पर 1991 में आपका संशोधन की बात की गई थी, 73वां संविधान संशोधन। उसके बाद आपका उसी 73वें और 74वें संविधान संशोधन के बाद कब हुआ था 73वां संविधान संशोधन? 1991 में आया था, लेकिन 1992 आप लिखते हो। इसके बाद से जो है पंचायती राज व्यवस्था का प्रावधान किया गया। एक ग्रामीण को लेकर के 73वें और 74वें से आपका शहरी वाली जो पंचायती राज व्यवस्था है उनका, ठीक है, ये व्यवस्था की गई। 73वीं ग्रामीण, 74वीं शहरी से, ये ध्यान रखिएगा जो मैंने अभी बोला है। तो भाग 9 जो है इसमें शामिल किया गया। इसमें बाकी आप देख पा रहे होंगे पंचायती राज व्यवस्था संबंधी प्रावधान जो है वो इसमें किया गया है। 74वें संविधान संशोधन का संबंध किससे है, देखिए पूछ भी लिया है इसमें। ग्रामीण स्थानीय स्वशासन करके लिखा है, शहरी स्थानीय स्वशासन से, राष्ट्रपति की शक्तियों से या फिर संसद की शक्तियों से।
जो 74वां संविधान संशोधन है, 74th constitutional amendment act 1992, वो आपका शहरी स्थानीय स्वशासन से रिलेट करता है। ओके, आप यहाँ पर बाकी पढ़ पा रहे होंगे, जिसमें अर्बन लोकल सेल्फ गवर्नमेंट आप इसे कहते हो। और 9A जोड़ा गया, क्या है? 74वें संविधान संशोधन 1992 के द्वारा संविधान में भाग 9A जोड़ा गया और वहाँ जो कि शहरी स्थानीय स्वशासन के बारे में बात करता है। एक और सवाल, किस गैस की वर्षा के पानी में घुलने से वर्षा का जो पानी है वो अम्लीय हो जाता है? हाइड्रोजन पेरोक्साइड है, हाइड्रोजन सल्फर डाइऑक्साइड है, कार्बन डाइऑक्साइड है या नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड। इन्होंने ये कहा है कि पानी में घुलने से वर्षा का पानी जो है वो अम्लीय हो जाता है। यहाँ पर जी हाँ, वो है आपका सल्फर डाइऑक्साइड, इसे आप SO2 से रासायनिक सूत्र से डिनोट करते हो। बाकी आप यहाँ पर थोड़ा एक्सप्लेनेशन आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, बहुत अच्छे से इन्होंने बताया हुआ है कि कैसे क्या क्या होता है। और एक चीज़ लिखा है कि उल्लेखनीय है कि मथुरा तेल शोधक कारखाने से निकलने वाली सल्फर डाइऑक्साइड ही आगरा के ताजमहल की तबाही का कारण बनी हुई थी। यहाँ पर है विधि का शासन का जो विचार है वो कहाँ से लिया गया है? अमेरिका से, इंग्लैंड, स्विट्जरलैंड या आयरलैंड। आपको मैं बता दूं, जब आप रूल ऑफ लॉ की बात करते हो यानी कि विधि का शासन, वो इंग्लैंड से लिया गया है। ठीक है, यहाँ पर आप पढ़ पा रहे होगे, यहाँ पे AV Dicey, ये नाम भी याद रखिएगा, AV Dicey महोदय थे, इन्होंने ही इसके बारे में बताया था या बात की थी कि विधि का शासन जो है ये चीज़ें होनी चाहिए। बाकी कुछ बातें और इसमें लिखा हुआ है एक्सप्लेनेशन में, जिसे आप पढ़ सकते हो। एक और सवाल, लोकसभा के चुनाव हेतु अधिसूचना जारी कौन करता है? भारत का निर्वाचन आयोग है, राष्ट्रपति, गृह मंत्रालय या लोकसभा सचिवालय। आपको मैं बता दूं, जब लोकसभा चुनाव की जब आप बात करते हो, सारा कुछ काम इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, जी हाँ, election commission of India ECI का होता है। दोस्तों आप लोगों से एक सवाल है, वर्तमान में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया इस समय जब आप बात करते हो भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं कौन, आयोग के अध्यक्ष कौन है? ठीक है, वर्तमान के। जागरूक बनिए, कहीं से भी देखिए, कैसे भी करिए, लेकिन कमेंट में आप ज़रूर बताइएगा। इस बात की मैं आशा कर सकता हूँ कि आप लोग आंसर ज़रूर देंगे। ठीक है, चलिए यहाँ पर इसकी व्यवस्था जो है वो 324 के तहत की गई है भारतीय निर्वाचन आयोग की, वो आप यहाँ से पढ़ सकते हो। और इनका क्या कुछ काम होता है वो भी एक्सप्लेनेशन में इन्होंने बताया हुआ है, तो आसानी होगी और आपको चीज़ों को समझने में। एक और सवाल, लोकसभा की कार्यवाही के प्रथम घंटे को, जी हाँ, आप जब भी अपने संसद के बारे में बात करते हो, तीन अंग, लोकसभा जो कि लोअर हाउस होता है जिसे आप प्रथम सदन भी बोलते हो, और सेकंड आपका राज्यसभा है जिसे आप सेकेंडरी हाउस या फिर उच्च सदन या अपर हाउस भी कहते हो, वहीं तीसरा जो है वो प्रेसिडेंट या राष्ट्रपति होता है। ऐसे में उन्होंने ये कहा है कि लोकसभा की कार्यवाही के प्रथम घंटे को आप क्या बोलते हो, ये होता है आपका प्रश्नकाल।
क्वेश्चन are बोलते हो आप इसे। एक्सप्लेनेशन में थोड़ा सा इन्होंने लिखा हुआ है यहाँ पे, उसे आप पढ़ सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट आगे चलते हैं एक और सवाल की तरफ। सवाल आप देख पा रहे होगे, वर्षा जल संग्रहण क्या है? प्रयुक्त जल का संग्रह और भंडारण, वर्षा जल का जमा और भंडारण, पानी का वितरण लिखा हुआ है, या फिर इनमें से कोई नहीं। ध्यान दीजिएगा, आपकी जब भी एसएसटी वगैरह की क्लासेस होती हैं, जब मैं लेता हूँ एसएसटी से पॉलिटी वाले सेक्शन से आपका हमेशा 2018 में कम से कम 7 से 8 सवाल पूछे गए थे, तो उनमें आप बहुत अच्छे तरीके से पढ़ लो, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर आंसर बी है कि वर्षा जल का जो जमा और जो भंडारण होता है, रेन वाटर हार्वेस्टिंग, एक वीडियो में लेकर के आऊँगा, ध्यान दीजिएगा, एक वीडियो में लेकर के आऊँगा जिसमें जो पॉलिटी वाला जो सेक्शन है वो मेरी कोशिश रहेगी कि एक ही वीडियो में मैं बता दूं आपको। EVS का लगभग 7 से 8 मार्क्स आपके पक्के, ठीक है। वहाँ से हमेशा पूछा जाता है, आपको भी पता है कि EVS में उस चीज़ को शामिल किया हुआ है, तो वो एक वीडियो जल्दी ही आएगा। चलिए, रेन वाटर हार्वेस्टिंग की बात होगी। फिर इसमें दिया है भारतीय गैंडा कहाँ संरक्षित है, कार्बेट नेशनल पार्क, काजीरंगा है, बांदीपुर या फिर गिर नेशनल पार्क। आपका आंसर जो है वो यहाँ से बी आएगा। काजीरंगा नेशनल पार्क आप बहुत अच्छे से जानते हो, इसकी स्थापना 1974 में की गई थी और यहाँ पर लिखा हुआ है कि आसाम राज्य में 858.98 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में ये विस्तृत है। ओके, वन हॉर्न्ड राइनोसोरस करके आप इन्हें बोलते हो इंग्लिश में। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन सा क्रम पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा प्रवाह के बारे में के संबंध में सही है? और आप पर देख पा रहे होंगे एनर्जी का जो फ्लो होता है, एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन प्रोफेसर लिंडमैन के द्वारा दिया गया था 10% ऊर्जा स्थानांतरण का नियम, मैंने पढ़ाया भी हुआ है आप लोगों को। उत्पादक, अपघटक, उपभोक्ता, इसमें सही सीक्वेंस होगा क्या? आपने अपना आंसर दे दिया होगा। सबसे पहले उत्पादक आते हैं, प्रोड्यूसर्स, जिन्हें आप पेड़ पौधों के रूप में जानते हो। उसके बाद उपभोक्ता आते हैं। उपभोक्ता में प्राइमरी कंज्यूमर होता है, सेकेंडरी और टर्शियरी होता है। फिर अपघटक आते हैं जिन्हें आप डिकम्पोजर्स बोलते हो। बैक्टीरिया और फंगस, जीवाणु और जो फंगस होते हैं आपके, वही दो चीज़ें होती हैं, फफूंद, वही दो चीज़ें होती हैं जो कि अपघटक में आती हैं, उसके अलावा कुछ भी अपघटक में नहीं आता है। इस चीज़ का भी ख्याल रखिएगा। एक्सप्लेनेशन में यहाँ पर इन्होंने लिखा हुआ है कि ऊर्जा का प्रवाह, अच्छा ये भी पूछा गया है कि पारिस्थितिकी तंत्र यानी इकोसिस्टम में एनर्जी फ्लो कैसे होता है, एक दिशीय बहुदिशीय होता है, तो एक दिशीय ही होता है। कैसे, कहाँ से कहाँ, इस उत्पादक से लेकर के अपघटक तक में, ठीक है। वन डायरेक्शनल, यूनि डायरेक्शनल आप इसे बोलते हो, मल्टी डायरेक्शनल गलती से भी मत लगाइएगा, ओके। ऐसा नहीं होता कि इधर से भी इधर फ्लो होता है और इधर से इधर भी फ्लो होता है, केवल एक डायरेक्शन होता है, उत्पादक से अपघटक की तरफ।
इनमें से कौन सी ग्रीन हाउस गैस वातावरण में सबसे अधिक मात्रा में उपस्थित है? एथेन, मीथेन, प्रोपेन और कार्बन डाइऑक्साइड। ध्यान दीजिएगा, ग्रीन हाउस गैसेस में जलवाष्प सबसे ज़्यादा जिम्मेदार होता है, चूँकि ऑप्शन में जलवाष्प दिया नहीं है वाटर वेपर को। नेक्स्ट उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड है, आप CO2 को लगा दो तुरंत, ठीक है। ग्रीन हाउस गैसों द्वारा अवरक्त विकिरण को अवशोषित, बाकी सारी बातें इस पर लिखी हुई हैं। देखिए यहाँ पर मैंने आपको बोला था जलवाष्प सबसे ज़्यादा है और इन्होंने परसेंटेज भी लिखा हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट है। RO ARO PCS वगैरह से जो क्वेश्चंस होते हैं वही एज it is यहाँ पे रखे होते हैं आपके CTET UPTET में, ठीक है। तो उसमें एक बहुतायत बार ये आया है कि सबसे ज़्यादा डोमिनेंट कौन सी गैस है और जलवाष्प उसमें आंसर होगा। फिर आपका कार्बन डाइऑक्साइड भी होगा, तो आप गलती से कार्बन डाइऑक्साइड फिर मत लगा दीजिएगा, क्योंकि ऑप्शन में जलवाष्प नहीं था, ठीक है, इसीलिए हमने CO2 को लगाया है। आप ऐसे सवाल पढ़ लेते कोई दिक्कत नहीं, लेकिन समझना तरीका भी जानना बहुत ज़रूरी है, ओके। बाकी परसेंटेज आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि CO2, फिर मीथेन आता है, and after that is ozone. किस वर्ण की उपस्थिति के कारण पौधे हरे होते हैं? तो कैरोटीनॉइड करके लिखा है, लाइकोपीन, एंथोसाइनिन करके है और क्लोरोफिल। आप बहुत अच्छी तरीके से जानते हो वो आपका क्लोरोफिल है, लिखा हुआ है इसमें, इसी के कारण पौधों का रंग जो है हरा होता है, ठीक है। और एक पौधे का रसोई घर, ध्यान दीजिएगा, पौधे का रसोई घर पत्तियों को बोलते हैं। ये सवाल भी आपका पूछा गया है कि पौधे का रसोई घर जो है वो किसको बोलते हैं? पत्तियों को, क्योंकि पत्तियां ही प्रकाश संश्लेषण के द्वारा भोजन का निर्माण करती हैं, इसलिए रसोई घर उसी को कहते हैं। एक और सवाल, मानवीय गतिविधियां जो पृथ्वी पर जलवायु परिवर्तन के लिए जिम्मेदार हैं, वनों को जलाना, कृषि क्रियाकलाप, एरोसोल can का उपयोग या फिर उपयोग सभी, ध्यान दीजिएगा सभी के सभी जिम्मेदार हैं क्लाइमेट चेंज को लेकर के। एक्सप्लेनेशन में आप पढ़ पा रहे होंगे, यहाँ पर वो सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, ओके। लिखा है U4BAC family में कौन सी फसल बायोडीजल उत्पन्न करने के लिए जानी जाती है? अगर आप U4BAC family ध्यान में नहीं आ रहा है तो बायोडीजल लिखा है ना इन्होंने, और आप जानते हो बायोडीजल जो है वो जेट्रोफा ही फसल उसके लिए जिम्मेदार है। बाकी आप इसे पढ़ सकते हो, इसी को हिंदी में रतन जोत भी बोलते हैं। किसको? जेट्रोफा को। चलिए, द्विबीजपत्री पौधा है, ये बहुत ही बढ़िया सा यहाँ पर लिखा हुआ है कि जड़ी बूटियों की रानी भारत की सबसे पवित्र, इसमें लिखा हुआ जड़ी बूटी है और इस औषधीय पौधे का हिंदू धर्म में बहुत ही महत्व है। वानस्पतिक नाम इसका लिखा है ओसिमम सैंक्टम। ये कहा है सामान्यतः किस नाम से जाना जाता है? तुलसी है, रोजमैरी, अजवाइन के फूल या धनिया। तो जब हिंदू धर्म के महत्व की बात करते हो, आप जानते हो तुलसी पर जल चढ़ाने को लेकर के और सारी बातें, तो आपका फिर यही निकल करके आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पीने के लिए सुरक्षित पानी को क्या कहते हो? आसुत है, जल नल का पानी है, ताज़ा जल है या पीने का पानी? तो उसे आप पीने योग्य पानी, पीने का पानी यानी पीने योग्य पानी। ज़्यादा दिमाग लगाने की आपको ज़रूरत नहीं है, सीधा सीधा आंसर ही हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन के बारे में बात कर लेते हैं।
1984 में भोपाल गैस त्रासदी निम्न में से किस गैस के रिसाव के कारण हुई थी? Methyl isocyanate, nitrous oxide, methane या फिर कार्बन डाइऑक्साइड। वो थी मिथाइल आइसोसाइनेट। 2-3 दिसंबर 1984 की बात है। लगभग 4000 से अधिक लोग काल के गाल में समा गए थे। हजारों लोग इसमें गंभीर हुए थे, घायल हुए थे। आपको मैं बता दूं, भोपाल मध्य प्रदेश की राजधानी, यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री में ये घटना हुई थी। ठीक है दोस्तों, इतना ही था। बाकी PDF files के लिए आप electronic study Android application पर जा करके अप्रोच कर सकते हो, वहाँ से PDF file को प्राप्त कर सकते हो। हम आपसे मिलते हैं एक और वीडियो में। इसे शेयर आप ज़रूर कर दीजिएगा अपने दोस्तों सहपाठियों के साथ में। Thanks for watching.